Hello Friends, आज किस पीडियो में आपको traffic lights बना कर दिखाने वाला हूँ जिसको Friends, आप BTEC Major Minor Project में बना सकते हैं और आप इसको school level पर भी बना सकते हैं तो आई Friends वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं तो इसको बनाने के लिए Friends, सबसे पहले हमको इस तरह के bread board लेना है इसके बाद friends हमको green, yellow और red LEDs लेना है Friends LED का छोटा वाला lag negative होता है और बड़ा वाला lag positive होता है सबसे पहले friends हमको छोटे वाले lag negative को हमको breadboard के मानेश terminal के साथ connect करना है और जो बड़ा वाला lag है उसको हमको breadboard के ए बाले terminal के साथ connect कर देना है और कुछ इस प्रकार से friends हमको LEDs को breadboard के उपर connect करना है इसके बाद friends हमको कुछ इस प्रकार के तीन jumper wire लेना है green वाले jumper wire को friends हमको green LED के positive पर connect करना है yellow बालो को हमको friends yellow LED के positive पर connect करना है और red jumper wire को हमको red LED के positive पर connect करना है इसके बाद friends हमको एक black color का jumper wire लेना है और इस black jumper wire को हमको friends minus terminal के साथ connect कर देना है इसके बाद friends हमको जरूरत होगी Arduino boat की इसकी link बने description में दिये friends इसको आप online या फिर offline purchase कर सकते हैं Friends green jumper wire को आपको Arduino की pin number 8 के साथ connect करना है yellow jumper wire को आपको Arduino की pin number 9 के साथ connect करना है और इसके बाद friends जो red jumper wire है इसको आपको Arduino boat की pin number 10 के साथ connect करना है इसके बाद friends जो बचा हुआ black wire है इसको आपको Arduino boat की ground वाली pin के साथ connect करना है इस तरह से आपको LED और Arduino के connection करने है इसके बाद friends आपको blue color की data cable को Arduino के साथ connect करना है और OTG cable को Android mobile के साथ Play Store से friends आपको Arduino application को download कर लेना है Friends, नीचे मैंने coding की link दिया है Simply आपको link पर जाकर coding को copy करना है और screen पर आकर आपको इसको paste कर देना है Friends इसके बाद Friends, आप traffic lights की duration मतलब कि उसकी timing को change भी कर सकते हैं इसके बाद Friends, हमको compile पर click करना है और इस code को हमको पहले compile करना है Friends, compile होने में Friends 10 से 20 सेकंड्स लेगा और इसके बाद एक compile process पूरी हो चाएगी और इसके बाद हम इस code को upload कर देंगे Friends, आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि किस प्रकार हम घर पर बैठे बैठे traffic lights बना सकते हैं यदि आप इसी तरह की वीडियोस में interested हैं तो आपको हमारे चैनल को simply subscribe करना है जिससे हराने वाली वीडियो अब तक पहुंच सकेगी